Good morning class third. This is translation book of English. ठीक है, तो अभी तक हम क्या कर रहे थे, रियल इंग्लिश को पढ़ रहे थे। अब हम डेली यानी कि अल्टरनेट डेज में जैसे भी आपके टाइम टेबल में मेंशन है उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, चैप्टर्स को डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट लेसन को देखते हैं, सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन। तो नाउन क्या होता है? Name of a person, place और थिंग, यही पढ़ा था हमने। किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान या किसी इन सब चीजों का बोध कराने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं, संज्ञा। हमने हिंदी में पढ़ा था ना। तो नाउन क्या होता है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि का बोध कराने वाले शब्दों को हम संज्ञा कहते हैं। पर्सन, प्लेस, थिंग। ठीक है, उसके अलावा एक और चीज आप छोड़ रहे हैं, फीलिंग्स। फीलिंग्स भी तो किस में आती हैं? एब्स्ट्रैक्ट थॉट्स जो होते हैं वो भी तो नाउन होते हैं। तो अब देखते हैं singular noun forming plural from singular noun. Singular से प्लूरल कैसे बनाते हैं, तो उसके कुछ रूल्स हैं। सिंगुलर नाउन को प्लूरल बनाने के निम्नलिखित नियम। तो क्या नियम है? मोस्टली, सामान्यतः सिंगुलर नाउन को प्लूरल बनाने के लिए उसके अंत में एस या ई एस जोड़ दिया जाता है। तो ज्यादातर तो क्या करते हैं हम, पीछे एस या फिर ई एस लगा देते हैं। जैसे B double E S, B double E B है तो उसका कर दिया B double E S, E A R तो E A R S, P E N P E N S, इस तरीके से जोड़ा जाता है। फिर उसके बाद यदि किसी नाउन के अंत में वाई या वाई के ठीक पहले कोई कॉन्सोनेंट हो तो वाई को आई ई एस में बदलकर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे ए आर एम वाई तो A R M I E S, ठीक है, B O D Y, B O D I E S, ठीक है, इस तरीके से copy C O P I E S, इस तरीके से कर दिया जाता है। नेक्स्ट केस है, ये तो हम वैसे कर, पढ़ चुके हैं बट फिर भी एक बार रिवाइज करवा देती हूँ थोड़ा सा। लेकिन यदि किसी नाउन के अंत में वाई से ठीक पहले कोई वॉवल हो तो इसको हम वॉल बोलते हैं, ठीक है, वॉल हो तो केवल एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे बी ओ वाई तो B O Y S, M O N K E Y तो M O N K E Y S, इस तरीके से। नेक्स्ट है, यदि किसी नाउन के अंत में एफ या एफ ई हो तो एफ या एफ ई को वी ई एस में बदलकर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे C A L F calf, C A L V S calves, K N I F E knife, K N I V S knives, ठीक है ना, इस तरीके से। S E L F shelf या इसका बन जाएगा S E L V E S shelves all right तो इस तरीके से। नेक्स्ट है, लेकिन यह नियम निम्नलिखित नाउन पर लागू नहीं होता। तो कुछ ऐसे भी नाउन है जिन पर ये काम नहीं करता। कौन से कौन से? इन्हें साधारण तरीके से एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। तो इनके अंदर सिर्फ़ एस लगाया जाता है वी ई एस नहीं लगाया जाता। जैसे B L I E F तो क्या बन जाएगा? B E L I E V E S नहीं आएगा B E L I E F S आएगा, ठीक है? ग्रीफ का G A R I E F S इस तरीके से। फिर आता है, कुछ नाउन में एस तथा वी ई एस दोनों का प्रयोग होता है, जैसे ड्वार्फ का ड्वार्फ्स ऐसे भी लिखा जाएगा और ऐसे भी, दोनों तरीके से यूज़ हो जाता है। ये सब इसी के अंदर है कि एफ़ या एफ़ ई हो तो फिर हम वी ई एस चेंज कर देंगे या फिर सिर्फ़ एस चेंज करेंगे या फिर हम एस और वी ई एस दोनों तरीके से चेंज कर सकते हैं। जैसे हैंडकरचीफ हो गया, ठीक है? इस तरीके से। नेक्स्ट देखते हैं, जिन नाउन के अंत में ओ होता है उन्हें ई एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे बफेलो तो ओ ई एस ई एस लगा दिया, hero H E R O E S इस तरीके से। नेक्स्ट इसी का पार्ट है, लेकिन कुछ नाउन को ओ में समाप्त होते हैं, कुछ नाउन्स जो ओ में समाप्त होते हैं उन्हें केवल एस जोड़कर ही प्लूरल बनाया जाता है। जैसे बैम्बू तो सिर्फ़ एस लगाया जाएगा। डायनामो क्या हो जाएगा? D Y N A M O S dynamos. कुछ नाउन में एस तथा ई एस दोनों का प्रयोग किया जाता है, जैसे हमने पीछे पढ़ा, जैसे H A L O hello तो हेलोज या हेलोज दोनों तरीके से लिखा जाएगा। नेक्स्ट है, कुछ नाउन को अनियमित तरीके से प्लूरल बनाया जाता है, मतलब उनका कोई रूल नहीं है, पर फिर भी उनको मतलब S E S V S इन सब के अलावा अलावा भी किस तरीके से बनाया जाता है वो देखेंगे। या उनके मध्य में वॉल वॉल्स को बदलकर प्लूरल बनाया जाता है। तो देखेंगे कैसे, जैसे चाइल्ड है, चाइल्ड का चिल्ड्रन तो C H I L D R E N लगा, तो ये अलग तरीके से हुआ और ये हमेशा ऐसा ही रहेगा, तो इसीलिए हमें इसे बस याद करना है, ठीक है। फिर गूज का हो जाएगा, देखो डबल ओ था यहाँ पे डबल ई आ गया। माउस का हो जाएगा एम आई सी ई, इनका कोई रूल नहीं है, बस ये ऐसे ही होते हैं हमेशा। टूथ का टिथ, फूट, फिट, मैन, अब एम ए एन का हो जाएगा एम ई एन, ये होता है प्लूरल, ये होता है सिंगुलर। ऑक्स का हो जाएगा oxen, women W O M A N women, यहाँ पे क्या हो जाएगा W O M E N women, ठीक है, तो ये हो जाएगा प्लूरल में। आप देखते हैं use of am is are, तो ये हुआ हमारा first chapter use of am is are. Is am are का हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं। एफर्मेटिव सेंटेंस होता है पॉजिटिव सेंटेंस, ठीक है ना, जिसमें सिर्फ अच्छी बात कही गई है। तो जिन वाक्यों में किसी सकारात्मक कार्य या वस्तु का वर्णन किया जाता है, उन्हें अफर्मेटिव सेंटेंस या सकारात्मक वाक्य कहते हैं, जहाँ पे सिर्फ़ कोई भी ठीक बात है, जिसे, जिसमें कहीं नेगेटिव सेंस ना आए, ठीक है ना? पॉजिटिव सेंस आए तो वो होते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस इनमें ऑर्डर क्या रहेगा? सबसे पहले सब्जेक्ट फिर इज़ एम आर और फिर कॉम्प्लीमेंट या ऑब्जेक्ट आता है। इतना रूल रेगुलेशन पे जाने से अच्छा जब हम सेंटेंस को फॉर्म करते हैं तो हमें ज़्यादा समझ में आता है, ठीक है ना? तो एक फॉर्म एक तरीका क्या होता है, सबसे पहले हम सब्जेक्ट यूज़ करते हैं, फिर इज़ एम आर जोड़ते हैं, फिर कॉम्प्लीमेंट ठीक है ना? इज़ एम आर तीनों वर्ड ऐसे हैं जो हम प्रेजेंट के लिए यूज़ करते हैं, पास्ट के लिए ये यूज़ नहीं होते। जैसे मैं ये काम कर रही हूँ तो ये यहाँ पे आएगा प्रेजेंट, मैंने ये काम किया था था आते ये तो पास्ट में हो गया, ये तो खत्म हो चुका है काम। तो जो काम हम अभी कर रहे हैं सिर्फ़ हम उसी के लिए इज़ एम आर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, मैं खुश हूँ तो आई, मैं के लिए I am happy, ठीक है। मैं एक जादूगर हूँ, I am a magician. यह मेरी चाची है, दिस इज़ माई आंट. अब आई, मैं के लिए हमेशा आई आएगा और आई के साथ हमेशा एम आएगा, आई के साथ आई आर, आई इज़ ऐसे नहीं आएगा, आई के साथ हमेशा एम ही आएगा, ठीक है। मोर बहुत सुंदर है, the peacock is very beautiful. घोड़े सफेद हैं, द हॉर्सेस आर वाइट. हम खिलाड़ी हैं, वी आर प्लेयर्स, ठीक है। आगे एम का अर्थ हूं होता है तथा इसका प्रयोग वर्तमान काल में आई के साथ किया जाता है, तो एम हमेशा आई के साथ आएगा, I am, ठीक है ना। इसका अर्थ होता है, अर्थ है होता है, इसका मतलब हो गया है, तथा इसका प्रयोग वर्तमान काल में एक वचन कर्ता के साथ किया जाता है। जब सिंगुलर हो तभी हम यूज करेंगे, जैसे I am happy, एक की बात करी तो जैसे दिस इज माई अंट, यहाँ यह मेरी चाची है, तो एक ही है ना, इसीलिए इसका यूज किया गया। आर होता है ज्यादा के लिए, तो आर का अर्थ है है या हो होता है, तथा इसका प्रयोग वर्तमान काल में यू तथा बहुवचन कर्ता के साथ किया जाता है। You are ऐसे ही बोलते हैं हम हमेशा, तो यू के साथ आर का यूज किया जाएगा या फिर कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट हो तो उसके साथ किया जाएगा। जैसे कि translate the following sentences into English, इनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। मैं स्वस्थ हूं, तो I am healthy, आई के साथ मैं के लिए क्या यूज किया, आई, स्वस्थ के लिए हेल्दी और हूं यानी कि क्या हो जाएगा? एम तो I M H E A L T H Y healthy ठीक है? और लास्ट में फुल स्टॉप लगाना भूल जाते हैं बच्चे, ये काम नहीं करना फुल स्टॉप लगाना है। मैं उदास हूँ तो I am ठीक है ना? I am उदास को हिंदी में क्या इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सैड तो S A D sad I am sad मैं तुम्हारा भाई हूँ, मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, ये हम एक बार पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो अब ये आप लोग खुद करेंगे, बुक में ही फिल करेंगे, नोटबुक में फिल नहीं करना। तो रोहन और मोहन कमरे में हैं, फोर्टीन सेंटेंस है, यहाँ तक आप फिल करेंगे। अगर आपको यहाँ नीचे कुछ हेल्प बॉक्स दिया हुआ है जिसके अंदर से, जैसे डरपोक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कावर्डली, ठीक है, तो ये आप यूज कर सकते हैं अगर आपको प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपने कितना सही कितना गलत फिल किया है। इसमें आप क्या करेंगे, इनको फिल करेंगे। सेकंड का फर्स्ट जो एक्सरसाइज है, ठीक है ना, ये वाली मैं स्वस्थ हूं से लेके पेज नंबर सेवन पे फोर्टीन सेंटेंस जो है ऊपर वाले, नीचे वाले नहीं, इंग्लिश टू हिंदी नहीं, सिर्फ हिंदी टू इंग्लिश वाली TRANSLATION करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे चलेंगे। Thank you and have a nice day.